Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, अक्सर हमारे घर में केले बच जाते हैं, जो बाद में सड़ जाते हैं, गल जाते हैं, जिसे हम फेंक देते हैं। लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आप कभी भी सड़े हुए या फिर गले हुए केले को नहीं फेंकेंगे। दोस्तों, मेरे पास भी ये केला है जो बहुत ज़्यादा पका हुआ है और काला भी पड़ गया है और इसको और कोई तो क्या मैं भी खाना पसंद नहीं करूँगी, लेकिन मैं इसे फेंकूँगी भी नहीं, क्योंकि मुझे पता है कि ज़्यादा पके हुए गले हुए केले में विटामिन्स, मिनरल्स और ज़्यादा हो जाते हैं। भले ही मैं इसे ना खाऊं, लेकिन मैं इसे अपने फेस पर तो लगा सकती हूँ कि इस गले हुए केले में विटामिन्स इतना ज़्यादा है कि यह हमारे स्किन से पिगमेंटेशन को दूर करेगा, acne, fine lines, wrinkles, dark circle को ख़त्म करेगा। इसके अलावा हमारे स्किन को हाइड्रेट करेगा, मॉइस्चराइज करेगा। इसके अलावा यह हमारे स्किन को सन के यूवी रेज से प्रोटेक्ट करेगा और सन के यूवी रेज से डैमेज स्किन को ट्रीट भी करेगा। तो अब तो आपको पता चल गया होगा कि क्यों इस सड़े हुए केले को नहीं फेंकना है। दोस्तों, अब मैं आप लोगों को बताऊंगी कि इसे फेस पर लगाना कैसे है। सबसे पहले इसके छिलके को हटा दीजिए और इसको मैश कर लीजिए। आप इसको अपने हाथों से भी मैश कर सकते हैं या फिर ग्राइंडर में भी मैश कर सकते हैं। स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है तो आप इसमें थोड़ा सा नींबू का रस ऐड कर सकते हैं या फिर आप इसको डायरेक्टली भी लगा सकते हैं। तो आपको क्लीन फेस पर इसको अप्लाई करना है और अप्लाई करने के बाद कम से कम 10 मिनट तक हल्के हाथों से सर्कुलर मोशन में मसाज करना है। केले में जो भी मिनरल्स, विटामिन्स और इंजाइम है आपके स्किन में अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो जाए। 10 मिनट तक मसाज करने के बाद इसे 10 मिनट के लिए ड्राई होने के लिए छोड़ दीजिए। 10 मिनट के बाद जब ये ड्राई हो जाएगा तो अपने स्किन को अच्छे से धो लीजिए। आप इसका इस्तेमाल रोज़ करते हैं तो मैं गारंटी देती हूँ कि आप अपने स्किन से पिगमेंटेशन, काले घेरे, झाइयाँ को 100% ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड सब्सक्राइब के बगल में एक बेल आइकन आएगा, उसे ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और मेरे साथ बने रहिए, मुझे अपना सपोर्ट दीजिए। Thank you, bye bye.